Hello everyone, welcome to Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग बता दूं, आप लोगों को पहले बताया गया था कि जो आप लोग की mp patwari exam की जो सीरीज चल रही थी उसका पार्ट टू है। यदि आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट जी के क्वेश्चन की, तो आप लोग पार्ट वन जरूर देख लीजिएगा। इतने नंबर आप क्वेश्चन इस चैनल पे प्रैक्टिस करवा दी जाएंगे, उससे बाहर नहीं जाने वाला है। आप लोग जितने नंबर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतने आप लोगों के लिए सही है। आज इस वीडियो में 25 क्वेश्चन होंगे, जिसमें आप लोगों से 20 क्वेश्चन बनना ही बनना चाहिए, तभी आप लोगों की तैयारी अच्छी है। ठीक है, चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कुछ सवाल जवाब हो आप लोग कमेंट कीजिए, आप लोग को रिप्लाई जरूर किया जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला सवाल आप लोग के सामने है, खसरा किस वजह से होता है? क्वेश्चन है, खसरा किस वजह से होता है? जीवाणु, वायरस, फंगस या चूहा? ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड। क्या होगा? वायरस की वजह से जो है खसरा होता है। किसकी वजह से? वायरस की वजह से। ऑप्शन सेकेंड राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, माइक्रोचिप्स बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। माइक्रोचिप्स बनाने के लिए आप लोग कंप्यूटर थोड़ा भी बहुत पढ़े होंगे तो इसका आंसर आसानी से दे पाएंगे, क्योंकि बेसिक कंप्यूटर का क्वेश्चन है और ये जनरल नॉलेज में अधिकतर पूछा जाता है। ध्यान दीजिएगा, माइक्रोचिप्स जो बनाने में प्रयोग किया जाता है, ये किया जाता है आप लोग का सिलिकॉन का। किसका? सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला सवाल, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक है, कैसा है? Fast track court, non gazetted संगठन, केंद्र सरकार विभाग या निजी कंपनी। एनजीटी जिसको शॉर्ट फॉर्म में एनजीटी बोलते हैं, आप लोग को याद रखना है। कभी कभी पूछ लिया था कि एनजीटी का फुल फॉर्म क्या है। ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा option first, fast track court है। क्या है? फास्ट ट्रैक कोर्ट है। ठीक है, अगला सवाल, भारतीय खिलाड़ी अभिषेक वर्मा संबंधित है। आप लोग ध्यान दीजिएगा, कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, कौन से खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, इसको आप लोगों को तो पता ही होना चाहिए, क्योंकि स्पोर्ट जीके से एक क्वेश्चन जरूर डाला जाएगा आप लोग एग्जाम में, चाहे करेंट अफेयर का हो, चाहे आप लोग को डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए। ध्यान दीजिए, जो भारतीय, भारतीय खिलाड़ी अभिषेक वर्मा हैं, ये आप लोग किससे हैं? तीरंदाजी से संबंधित। किससे? तीरंदाजी से। ठीक है, अगला सवाल, निम्न में से कौन सी मिसाइल भारत की पहली सुनियोजित सतह से सतह मिसाइल है? कौन सी मिसाइल है जो सतह से सतह मार करती है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, पृथ्वी। क्या है? पृथ्वी। ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल, निम्न में से कौन सी एक वेक्टर मात्र नहीं है? निम्न में से कौन सी एक वेक्टर मात्र नहीं है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड, विद्युत प्रवाह। क्या होगा? ऑप्शन सेकेंड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, भारत सरकार ने भारत में डैश नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है। 9, 10, 11, 12। कितनी नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन फोर्थ यानी 12 होगा। क्या होगा? ऑप्शन फोर्थ आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना आप लोग ध्यान दीजिएगा ये हुई थी 1906 में। कब हुई थी? 1906 में की गई थी। और चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, देखते हैं कितने लोगों से बनता है। अगला सवाल है, सूरज की रोशनी के संपर्क में आते ही हमारी त्वचा जो होती है सांवली हो जाती है, ऐसा किसकी उपस्थिति के कारण होता है? हमारे शरीर में ऐसा क्या उपस्थित है जिसके कारण हमारी त्वचा जो होती है सांवली हो जाती है? चलिए बताइए फटाफट। ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड मेलानिन। क्या होगा? ऑप्शन सेकेंड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, एम आर आई किसका संक्षिप्त रूप है? एम आर आई किसका संक्षिप्त रूप है? यानी एम आर आई का फुल फॉर्म आप लोग को बताना है। आप लोग जो भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म दिखें एक बार आप लोग जरूर एक बार मुंह से उसको पढ़ लीजिएगा, आप लोग दिमाग में रहना चाहिए। एम आर आई का फुल फॉर्म होगा आप लोग ध्यान मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ठीक है, सेकंड सही जवाब होगा। अगला सवाल है, क्रायोजेनिक को दर्शाता है। क्रायोजेनिक किसको दर्शाता है? क्रायोजेनिक जो है ये आप लोगों के किसको दर्शाता है? कम तापमान को दर्शाता है। किसको? कम तापमान को दर्शाता है। अगला सवाल है, कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है? Mica, silica, quartz, sodium borate. कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है ऑप्शन सेकेंड। क्या होगा? सिलिका जो है सबसे महत्वपूर्ण घटक है। अगला सवाल, निम्न में से सबसे छोटी इकाई की मेमोरी का नाम बताइए। सबसे छोटी इकाई जो क्या होती है मेमोरी की, आप लोग बताना है। इसमें लिखा है योटाबाइट, एक्साबाइट, जेटाबाइट या टेराबाइट। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन फोर जो है टेराबाइट जो है सबसे छोटी मोबाइल मेमोरी होती है, जो ऑप्शन में दिया गया उसके अनुसार आप लोग को बताना है। अगला सवाल है, पसीने वाली ग्रंथि मानव शरीर के किस अंग में मौजूद होती है? जो पसीने वाली ग्रंथि होती है मानव शरीर के किस ग्रंथि में मौजूद होती है, अंग में मौजूद होती है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन फोर्थ, त्वचा में। कहाँ पे? त्वचा में। ठीक है, अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय प्रतीक भारत सरकार द्वारा कब अपनाया गया था? भारत सरकार जो राष्ट्रीय प्रतीक है, चलिए सबसे पहले आप लोग बताइए भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है क्या, कमेंट बॉक्स में बताइए।
ठीक है, सभी लोग बताना है। भारत का राष्ट्रीय प्रतीक जो है अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। ऑप्शन थर्ड आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, पाकिस्तान की राजधानी का नाम आप लोगों को बताना है। ये आंसर आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए है। इसका आंसर सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि पाकिस्तान की राजधानी क्या है, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची या लाहौर। सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। ये रहे आज के क्वेश्चन। आप लोग को यह वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।